नमस्कार, मेरा नाम है रवि, आपका स्वागत करता हूं arthvardhan चैनल में। Axis Mutual fund अपना एक नया NFO लॉन्च करने जा रहा है, जो कि है Axis Nifty Smallcap 50 Index Fund. ये एक इंडेक्स फंड है। ये NFO 21 फरवरी को ओपन हो जाएगा और 7 मार्च को क्लोज हो जाएगा। अगर आपको इस फंड में इन्वेस्टमेंट करना है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप इस फंड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। ये mainly Nifty Smallcap 50 Index के stocks में इन्वेस्टमेंट करने वाला है और ये इसी इंडेक्स को ट्रैक करने वाला है। स्मॉल कैप फंड में इन्वेस्टमेंट करने से हमें क्या-क्या एडवांटेजेस रहते हैं वो हम समझते हैं। इसमें हमें लॉन्ग टर्म में हाई ग्रोथ मिलने की संभावना ज़्यादा रहती है। ये फंड डाइवर्सिफिकेशन के लिए भी बहुत सही है। अगर इस फंड में अंडर वैल्यू स्टॉक है तो आपके अच्छे रिटर्न्स मिलने की संभावना बढ़ जाती है। ये एक हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड वाला फंड है, मतलब इस फंड में रिस्क भी ज़्यादा है और साथ में रिवॉर्ड भी ज़्यादा रहता है। अगर इस फंड के डिसएडवांटेजेस के बारे में बात करें तो इसका पहला डिसएडवांटेज ये है कि ये बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल रहता है, क्योंकि ये स्मॉल कैप से बना हुआ है। ये फंड सभी टाइप के इन्वेस्टर्स के लिए सूटेबल नहीं रहता है। इस फंड में इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपको अपने पोर्टफोलियो को बैलेंस करना चाहिए। इसके लिए आप किसी भी इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र की हेल्प ले सकते हैं। अगर इस फंड के asset allocaion की बात करें तो इसमें mainly Nifty Smallcap 50 Index में से 95% मिनिमम asset allocaion किया जाएगा, जबकि मैक्सिमम 100% तक का asset allocaion किया जाएगा। डेट पोर्शन में मिनिमम 0% और मैक्सिमम 5% तक का asset allocaion इस फंड में देखने को मिलने वाला है। अगर इस फंड के सेक्टर होल्डिंग की बात करें तो इस फंड में सर्विस सेक्टर में 21.62% का सेक्टर होल्डिंग रहने वाला है। फाइनेंशियल सेक्टर में 20.14, टेक्नोलॉजी सेक्टर में 16.19, केमिकल सेक्टर में 8.79, कंस्ट्रक्शन सेक्टर में 7.01 और हेल्थ केयर सेक्टर में 6.77% का सेक्टर होल्डिंग इस फंड में रहने वाला है। अगर इस फंड के Top 10 होल्डिंग्स की बात करें तो आप अपने स्क्रीन पर ये सारे stocks को देख सकते हो। इन stocks का वेटेज कितना रहने वाला है वो भी आप साथ में देख सकते हैं। आप अपने वीडियो को पॉज करके ये सारे stocks को नोट कर सकते हो। ये stocks है Indian Energy Exchange, CDSL, IDFC, Radico Khaitan, MCX, Birlasoft, Cyient, CAMS, Indiabulls Housing Finance और हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजीज। अगर इस NFO की बात करें तो ये NFO 21 फरवरी को ओपन हो जाएगा और 7 मार्च को क्लोज हो जाएगा। इस फंड का benchmark रहेगा Nifty Smallcap 50 Index TRI और इस फंड का Exit load नील रहेगा। मतलब आप इस फंड में से अपने पैसों को रिडीम करते हो तो आपको किसी भी तरीके का Exit load पे करने की ज़रूरत नहीं रहेगी।
ये एक ओपन एंडेड फंड है, मतलब आप इस फंड में कभी भी अपने पैसों को इन्वेस्ट कर सकते हो और कभी भी अपने पैसों को रिडीम कर सकते हो। ये रेगुलर और डायरेक्ट दोनों ही मोड में अवेलेबल है। इसमें ग्रोथ और डिविडेंड दोनों ही ऑप्शंस अवेलेबल है। अगर आपको अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करना है तो आप S I P, lump sum, S W P या स्ट्रिप चारों में से किसी भी मोड में अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो। अगर मिनिमम इन्वेस्टमेंट की बात करें तो लमसम में फाइव थाउजेंड रुपीज़ से आप अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो, या फिर अगर आपको अपनी एस I P start करनी है तो थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ से आप अपनी एस I P start कर सकते हो। इस फंड के मैनेजर है जिनेश गोपानी, जिनको 16 साल से भी ज़्यादा का एक्सपीरियंस है। Axis Mutual fund को ज्वाइन करने से पहले वे सन लाइफ AMC और वोयेजर इंडिया कैपिटल के साथ में काम कर चुके हैं। और अगर इनका एजुकेशन क्वालिफिकेशन चेक करें तो इन्होंने अपनी एमएमएस की डिग्री कंप्लीट की हुई है with finance from Mumbai University. MMS का मतलब है मास्टर्स ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज़। अब मेरा क्या मानना है इस फंड के बारे में वो मैं आपको बताता हूँ। अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना है तो ये फंड आपके लिए सही साबित हो सकता है, लेकिन इस फंड में इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपको ये एक बात ध्यान में रखनी चाहिए कि ये स्मॉल कैप फंड होने के कारण इसमें वॉलेटिलिटी बहुत ही ज़्यादा रहने की संभावना रहती है। अगर आपने Mutual fund में ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट किया हुआ है तो इस फंड में इन्वेस्टमेंट करके आप अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई कर पाओगे। अगर कोई एग्रेसिव इन्वेस्टर है तो इस फंड में अपनी पोजीशन बना सकता है। यंग इन्वेस्टर इस फंड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर आपको इस फंड में इन्वेस्टमेंट करना है तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप इस फंड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, वो भी डायरेक्ट मोड में। होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। Thank you.